नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं आज आपको स्पेशल एक वीडियो बना रहा हूँ न्यूमरोलॉजी के बारे में, वो कोर्स सिखाने भी जा रहा हूँ, तो उसके बारे में आपको मैं बताने जाता हूँ कि न्यूमरोलॉजी है क्या और न्यूमरोलॉजी कब हमारे परिचय में आई, क्या इसका यूज है न्यूमरोलॉजी का, नौ नंबर इस्तेमाल होते हैं, वो नौ नंबर किस किस चीज के हैं, ये जानना बहुत आवश्यक है। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि कभी आप नंबर देखें। एक अठारह सौ छियासठ में एक बहुत बड़े न्यूमरोलॉजिस्ट हुए थे जिन्हें कीरो बोलते हैं। तो जब कीरो भारत आए तो भारत में उन्होंने देखा कि बहुत सारे ऋषि मुनि ऑलरेडी नंबर के बारे में जानते हैं, काफी नंबर्स के बारे में जानते हैं और अंक ज्योतिष के बारे में जानते हैं और उससे बड़ी बड़ी भविष्यवाणी करते हैं। तो कीरो ने यहाँ से काफी ज्ञान लिया और उस ज्ञान के बेस पे अठारह सौ छियासठ में उन्होंने ज्ञान लिया डिफरेंट लोगों से, उससे पहले से ये विधा चली आ रही है और उस ज्ञान के बेस पे उन्होंने ऐसी ऐसी भविष्यवाणियां की जो अपने आप में अतुलनीय है। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट इसका योगदान था। astrology के बारे में, जीरो के बारे में आप जानते हैं, आपने गाना भी सुना है, जीरो दिया मेरे भारत ने। तो जीरो देने वाला भारत ही था और जीरो से ही सब उत्पत्ति हुई, जीरो से ही सृष्टि का उत्पन्न होता है, जीरो में ही सृष्टि विलीन होती है। तो जीरो बहुत इंपॉर्टेंट है। शून्य निराकार है, ब्रह्मा है, अनंत का प्रतीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो अंक हैं ये बहुत पुरानी विद्या है अंक से, और अंक से प्रेडिक्शन करना भी बहुत पुरानी विद्या है न्यूमरोलॉजी से। आज जो जीरो हम लोगों ने खोजा और आज के युग में जो कंप्यूटर हमारा चलता है वो भी जीरो के बेस पे चलता है, जिसको हम डॉट कहते हैं, वो भी जीरो के बेस पे चलता है। तो जीरो को अनंत शक्ति माना गया, ब्रह्मा माना गया, सृष्टि की उत्पत्ति के लिए माना गया। तो उनसे कहा गया कि ठीक है, मानव ने जब उन्होंने बनाया और मानव ने जब आंख खोली तो उन्होंने दो तारे दिखाई पड़े आकाश में, एक सूर्य और चंद्रमा, जो दोनों प्रकाशित तारे थे और कोई प्रकाशित तारा नहीं था जब मानव ने आंख खोली। तो सूर्य चूंकि दिन को उत्पन्न होता है, नित्य दिन में उत्पन्न होता है, उसको प्रथम स्थान प्राप्त हुआ और उसे एक संख्या का प्रतिनिधित्व मिला। उसको कहा गया कि तुम्हारा नंबर एक है। तो सूर्य को एक नंबर का स्वामी माना गया और उसका संबंध आत्मा से है। चंद्रमा ने रात बनाई, उसको दो की संख्या प्राप्त हुई, उसको दो नंबर दिया गया। चंद्र का संबंध भौतिक सुखों से है, वह मानव के मन की विचार शक्ति प्रदान करता है और इसको नारी ग्रह माना जाता है। जिस प्रकार नारी जिस प्रकार चंद्रमा 27 ग्रहों, 27 नक्षत्रों का भोग करता है, उसी प्रकार नारी भी 27 दिनों में शुद्ध होती है। इसलिए चंद्रमा को नारी ग्रह का रूप दिया गया है। तीसरा, जब मानव ने पृथ्वी, जल और वायु देख, पृथ्वी, जल और वायु देखी, मतलब पृथ्वी, जल और समुद्र को देखा, पृथ्वी देखी, जल या समुद्र को देखा, आकाश देखा, तब उनको लगा कि ये तीन चीजें हैं, आकाश देखा, पृथ्वी देखी, जल देखा, तो तीन चीज ये दिखाई दी, तो उन्हें ब्रह्मा की शक्ति का ज्ञान हुआ और तीन की संख्या प्रचलन में आई। इसके लिए तीन के अंक को विस्तार का अंक माना गया और इसका जो स्वामी बनाया गया, इसके स्वामी बनाए गए गुरु, जिनका संबंध आत्मा से है। तो तीन अंक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मानव ने देखा था, आकाश, पृथ्वी और जल। जब मानव ने चारों ओर निगाहें घुमाई तो उसे चार दिशाएँ दिखाई दी, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, जिससे चार की संख्या पैदा हुई। और ये चारों दिशाएँ हमारे चारों वेदों के बारे में बताती हैं, चारों उपवेदों के बारे में बताती हैं, चारों वर्णों का प्रतिनिधित्व करती हैं। तो चार नंबर आया, चार नंबर का जो स्वामी दिया, स्वामित्व दिया गया वो राहु को दिया गया। इसके बाद मानव ने पाँच तत्वों की अहमियत को पहचाना, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी और आकाश, ये पाँच तत्व हैं जिनकी महत्ता को पहचाना और पाँच के अंक की पहचान हुई, जिसको चूँकि पाँच का अंक जो था ये देवताओं का अंक था, इसको देव विद्या और बुद्धि वाणी के दाता भी माना जाता है, इसलिए इसका स्वामित्व दिया गया बुध को, जिनको बुद्धि और विवेक का कारक भी माना जाता है। तत्पश्चात मानव रस में लीन हुआ और छह रसायन मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त एवं कषाय का ज्ञान प्राप्त किया। छह रसायन उनके सामने आए तो छह अंक की उत्पत्ति हुई और छह अंक को उन्होंने स्वामित्व दिया शुक्र को। उसके बाद जब आकाश मंडल को निहारा मानव ने तो सप्त ऋषि के दर्शन हुए। सप्त ऋषि के दर्शन हुए, जो आकाश में तारे देखते हैं हम बोलते हैं सप्त ऋषि के दर्शन हुए। सप्त नदियों को देखा, संगीत के साथ स्वरों को पहचाना तो सात नंबर की उत्पत्ति हुई। तो सात नंबर बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, इसीलिए न्यूमरोलॉजी में इसे भाग्य का नंबर कहा जाता है, लकी नंबर कहा जाता है। और सात नंबर का स्वामी को केतु माना गया। केतु इसलिए कई शास्त्रों में मोक्ष का कारक भी कहा जाता है। इन सब की रक्षा के लिए, ये जितने भी चीजें थी, नंबर थे, इनकी रक्षा के लिए मानव ने अष्ट भैरव, अष्ट सिद्धि, अष्ट पीठ आदि की उपासना की।
यही आठ शनि, यही से आठ अंक का उत्सर्जन हुआ और इस आठ अंक को शनि को दिया गया। शनि का संबंध भौतिक सुखों से है, शनि ही कष्ट देता है और शनि ही कष्ट से मुक्ति देता है। इसके बाद मानव ने विभिन्न रूपों में नौ देवियों को देखा, नौ रत्नों को देखा, नौ निधियों को देखा, अष्टनिधि नौ निधि के दाता बोलते ही हैं हम लोग, नौ रसों को देखा, नौ प्राण को देखा, तो नौ अंक की उत्पत्ति हुई। नौ अंक का स्वामी बनाया गया मंगल। मंगल का भी आत्मा से संबंध है, ये स्वतंत्र भावना का ज्ञान कराता है। तो कहीं भी ले जाएं, मतलब किसी भी संख्या को हम कहीं तक ले जाएं, उनका कुल योग नौ से अधिक नहीं हो सकता है। और प्रत्येक अंक में जितने भी अंक हैं एक से लेकर नौ तक, उनमें एक शक्ति विद्यमान होती है और ये शक्ति हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हम जिसके बेस पे हम लोग प्रेडिक्शन कर सकते हैं कि आने वाला कल कैसा होगा या बीता कल कैसा रहा होगा। आपकी जन्म तिथि जो होती है, जो भी आपकी जन्म तिथि होती है, उसमें अंक होते हैं और वो अंक बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ पे आपको अपना जन्म लेना, ये ऐसे ही नहीं है, इसके पीछे बहुत लॉजिक है। ऐसे ही नहीं कि आप पैदा हो गए तो पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ पे हुए, इसके पीछे बहुत चीजें होती हैं और इन चीजों का बड़ा महत्व होता है। हर नंबर का बड़ा महत्व होता है। चार तारीख को जन्म लेने वाला कैसा होगा, एक तारीख को जन्म लेने वाला के क्या विचार होंगे, कैसी नेचर होगी, कैसी उसकी कैरेक्टरिस्टिक होंगी। हर नंबर में लेने वाले को, जन्म लेने वाले को अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक का सामना करना पड़ता है और अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक उनकी होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए न्यूमरोलॉजी को सीखना और जानना बहुत जरूरी है, जिसके बेस पे हम लोग इंसान की पर्सनैलिटी, इंसान की नेचर, इस सब का आइडिया लगा सकते हैं। और इसके साथ साथ ही इंसान कहाँ घूमेगा, विदेश जाएगा, नहीं जाएगा, ट्रैवल करेगा, नहीं करेगा, ट्रांसफर होगा, नहीं होगा, कब कैरियर में उसको सफलता मिलेगी, कब प्रमोशन में उसे सफलता मिलेगी, ये सारी बातें हम न्यूमरोलॉजी के द्वारा जान सकते हैं। न्यूमरोलॉजी बहुत ही वास्ट फील्ड है जिसके अंदर ये सब चीजें हम जान सकते हैं। तो आपसे यही मैं कहना चाहता हूं, आल्दो मैं न्यूमरोलॉजी की सीरीज भी स्टार्ट कर रहा हूं यूट्यूब के ऊपर, लेकिन उसके साथ साथ न्यूमरोलॉजी का बैच स्टार्ट करने जा रहा हूं। आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हों इस विधा को सीखने के लिए, जो कि बहुत ही अच्छी विद्या है, देव विद्या है, तो आप संपर्क कर सकते हैं दिए गए नंबर पे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।